अगले तीस दिन को लेकर त्रिस्तरीय जय भारत सत्याग्रह का आयोजन किया जाएगा। ये ब्लॉक के स्तर पर होगा, राज्यों के स्तर पर होगा और एक राष्ट्रीय स्तर पर जय भारत सत्याग्रह का आयोजन भी किया जाएगा। ये अगले तीस दिनों में हमारे संगठन की ओर से आप देखेंगे। ये बात सही है कि राहुल गांधी जी को डिस्क्वालीफाई किया गया है, वही तो पृष्ठभूमि है, उसी के संदर्भ में ये सब प्रक्रिया हो रही है, पर मूल प्रश्न लोकतंत्र का है। कल राहुल गांधी जी ने विपक्ष के नेताओं से बातचीत में उन्होंने कहा, यह सवाल राहुल गांधी का नहीं है, यह सवाल लोकतंत्र का है। राहुल गांधी को बचाने के लिए नहीं हम कर रहे हैं, उन्होंने खुद कहा लोकतंत्र को बचाना है, संविधान को बचाना है। तो ये जो आक्रमण है मोदी सरकार की ओर से, यह आक्रमण के तीन हथियार हैं, धमकी, प्रतिशोध और उत्पीड़न। दोनों तीनों दिखाई दे रहे हैं राहुल गांधी के केस में। पर जैसा कि राहुल गांधी जी ने खुद कहा, अभी सवाल देश के सामने लोकतंत्र का है, संविधान बचाना है, लोकतंत्र बचाना है। सभी लोकतांत्रिक संस्थाएं को कमजोर किया गया है, संवैधानिक मूल्यों पर आक्रमण हुआ है, संवैधानिक प्रावधानों पर आक्रमण हुआ है। और इस हालात में, इस माहौल में कांग्रेस पार्टी ने खुशी जताई है कि 19 विपक्ष पार्टी एक है। 19, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 19 विपक्ष पार्टी एकजुट होकर एक ही आवाज में उन्होंने कहा है कि हमें एक साथ लड़ना है, लोकतंत्र को बचाना है, संविधान को बचाना है। तो यह कार्यक्रम आज शाम से सात बजे से शुरू होगा। ऐसे तो आप देख रहे हैं लोकसभा में और राज्यसभा में विपक्ष की मांग एक ही रही है कि जेपीसी हो अडानी के मामले में। और मैं बार-बार कह रहा हूं, मुद्दा सिर्फ अडानी नहीं है, मौलिक मुद्दा प्रधानमंत्री और अडानी के बीच में क्या रिश्ता है वो है। अडानी कैसे इतने बड़े पूंजीपति बने, उद्योगपति बने, वो नहीं बन पाते अगर उनको प्रधानमंत्री का समर्थन और प्रधानमंत्री का आशीर्वाद नहीं होता पिछले 20 सालों से।
हमने सौ सवाल उठाए हैं। कुछ ही दिनों में उन सौ सवालों को लेकर एक हम एक पुस्तक छाप रहे हैं और भी सवाल उठा रहे हैं, रोज उठाते रहेंगे। पर ये सब सवाल मुझे पूछे हैं तो सिर्फ जेपीसी में ही उठाया जा सकता है और जेपीसी में ही इस पर चर्चा हो सकती है। जवाब आएंगे, सवाल किए जाएंगे, जैसा कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ और 2001 में हुआ। पर बिल्कुल साफ है कि सरकार, मोदी सरकार जेपीसी नहीं चाहती।